Welcome back to India का नया मैदान मैं अक्षे विफुते आपका इस वीडियो में स्वागत करता हूँ आज हम इस वीडियो में BBL के 16 वे मैच के अनलेसिस करने वाले है जो कि Brisbane Heat और Sydney Thunder के बीच खेला जाएगा और हम अपने तरफ से पूरी कोशिश करेंगे कि आपको इस मैच का इन डेप्थ अनलेसिस करके दे ताकि आप एक अच्छे फैंटसी टीम बना के विनिंग कर सके Brisbane Heat ने प्रिवियस मैच रेनिगेट्स के साथ खेला था और उस मैच को जीत कर इस मैच में अपना विनिंग मोमेंटम कंटीनू करते हुए दिखेंगे वही Sydney Thunder भी अपना पिछला मैच जीत कर इस मैच में आ रही है Brisbane Heat टीम ने अपने तीनों मैच जीते और पॉइंटस टेबल पे टॉप पे है वही Sydney Thunder तीन में से सिफ एक मैच जीत पाई है अब ये देखना मज़दार होगा कि Sydney Thunder क्या अलग करेगी ताकि ये मैच को अपने नाम कर सके आगे हम बात करेंगे पिछ रिपोर्ट, दोनों टीम्स के स्टाट्स and की प्लेयर्स लेकिन उससे पहले हम लाए है आपके लिए एक giveaway जिसमें हम आपसे एक सवाल पूछेंगे और पहले दो सही जवाब देने वाली उद्रस को उनके प्लेयर्स पॉर्ट वालेट में 100 रुपे रियल कैश मिलेंगे बस आपको करना क्या है मैश शुरू होने से पहले हमने पूछे गए सवाल का सही सही जवाब आपको इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में देना है तो इस वीडियो को बिल्कुल भे मिस ना करें एंड एंड तक हमारे साथ बने रहें तो चलिए अब देखते है इस मैच का वेन्यू एंड पिच कंडिशन BBL का 16 मैच 27 डिसमबर दो फिर 1 पैतल इसको ब्रिस्बेन के गाबा में खेला जाएगा ऐसा कहते है कि T20 मैचेस के लिए ये फेवरेट वेन्यू है चोटा ग्राउंड होने के वज़े से बैटर्स को बड़े शॉट खिलने में मज़ा आता है बॉलोस को भी इस स्पिच से अच्छी खासी मदद मिलती है और इसके चलते हमें कुछ शांदार विकेट्स देखने मिलेंगे स्पिनर के लिए इस स्पिच से कुछ खास मदद नहीं है इस स्पिच का एवरेज फर्स रिनिंग स्कोर 180 के आसपास का बनता है और जो भी कैप्टन यहां टॉस जीतता है वो पहले बैटिंग करना प्रिफर करते है अब देखते है कि गावा का रेकॉर्ड क्या कहता है गावा पे टोटल 26 BBL के मैचेस हुए जिसमें से 27 मैचेस उन टीम्स ने जीती है जिनोंने पहले बैटिंग की है और 28 बार चेस करते हुए जीत मिली है एक मैच ऐसा भी रहा है जिसका कोई रिजल्ट नहीं आया वही इन दोनों टीम्स के गावा पे रेकॉर्ड को देखे तो दोनों टीम्स के भी 7 मैचेस हुई है जिसमें 4 मैचेस Brisbane हिट नी जीती है और 2 मैचेस Sydney Thunder ने एक मैच का नो रिजल्ट रहा है ओरोल हिट टो हिट में भी Brisbane हिट का पलड़ा भारी है जहां दोनों टीम्स ने 20 मैचेस खेली है जिसमें Brisbane हिट ने 12 मैचेस जीती है और Sydney Thunder ने सिफ साथ पिछले 5 मैचेस में जब ये दोनों टीम्स आमने सामनी आई तब 3 बार Sydney Thunder ने विनिंग को अपने नाम किया है अब जो आप स्क्रीन पे देख रहे है वो है रिसेंटली खेली गई मैचेस और उनके रिजल्ट जो गाबा में खेली गई थी वीडियो में आगे बढ़ते हुए अब हम देखेंगे दोनों टीम से टॉप परफॉर्मर्स पहले देखेंगे Brisbane हिट से टॉप रन स्कोरर और इस लिस्ट में आते है Colin Munro जिन्होंने रिसेंट मैचेस में 157 रन बनाए फिर आते है Josh Brown जिन्होंने रिसेंट मैचेस में 121 रन बनाए फिर आते है Sam Billings जिन्होंने रिसेंट कुछ मैचेस में 181 रन बनाए वही टॉप विकेट टेकेस की बात करें तो इस लिस्ट में आते है Xavier Bartlett जिन्होंने पिछले कुछ मैचेस में 7 विकेट लिए Mitchell Swepson जिन्होंने पिछले कुछ मैचेस में 6 विकेट लिए और All-Rounder Paul Water जिन्होंने 36 रन के साथ 6 विकेट लिए अब देखते है Sydney Thunder से टॉप रन स्कोरर और इस लिस्ट में आते है Cameron Bancroft जिन्होंने रिसेंट कुछ मैचेस में 129 रन बनाए Alex Ross जिन्होंने पिछले कुछ मैचेस में 300 रन बनाए वही अगर टॉप विकेट टेकर की बात करें तो इस लिस्ट में आते है All-Rounder Chris Green जिन्होंने पिछले कुछ मैचेस में 39 रन बनाकर 6 विकेट लिए है All-Rounder Daniel Samms जिन्होंने पिछले कुछ मैचेस में 34 रन बनाकर 5 विकेट लिए है And Zaman Khan जिन्होंने पिछले कुछ मैचेस में 6 विकेट लिए है तो ये हैं दोनों टीम से टॉप परफॉर्मर्स अब हम देखेंगे दोनों टीम की Playing 11 क्या होगी लेकिन उससे पहले आता है हमारे गीववे का सवाल आपको बताना है इस मैच में Who will be the highest विकेट टेकर जल्दी जाएए और कमेंट कीजिए क्योंकि समय बहुत कम है Playing 11 की शुरुवात करते हैं Brisbane Heat से तो इस टीम में कॉलिन मुन्रो, जोश ब्राउन, नेथन मैक्सविनी, मैट रेंशो, सैम बिलिंग्स, पॉल वाल्टर, माइकल नेसर, जेवियर बाल्टलेट, स्पेंसर जॉन्सन, मैथिव कोनेमन और माइकल स्विप्सन खेलते हुए दिखेंगे वही अगर सिड्नी थंडर्स की बात करते हो, सिड्नी थंडर्स हैं Cameron Pencroft, Alex Hills, Jason Sangha, Oliver Davis, Alex Ross, Daniel Sams, Nathan McAndrew, Chris Green, Liam Hatcher, Zaman Khan and Tanvir Sangha खेलते हुए दिखेंगे अब हम चलते हैं इस वीडियो के सबसे important part के तरफ जो है दोनों टीम से key players अब जो आपको स्क्रीन पे दिख रहे हैं ये हमने सेलेक के हुए key players है अगर आपको ये players सही लगते हैं तो आप इन players को अपने fantasy team में जरूर ले ये आपको अच्छे fantasy points बना कर देंगे और top rank achieve करने में help करेंगे तो ये था Brisbane hit और Sydney thunders के बीच खेले जाने वाले match का analysis मैं उमीद करता हूँ कि इस वीडियो की help से आप एक अच्छे fantasy team बना के winnings कर सकेंगे अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो इस वीडियो को like करें ऐसे ही और informative वीडियो के लिए हमारे चैनल को subscribe करें and bell icon को press करना ना भोलें तो मिलते हैं अगले वीडियो में